Hello everyone, welcome back to another video. तो ये वीडियो रहेगी बेस्ट रीज़न जो पर्पज़ ऑफ विजिट में आप किसी भी कंट्री में अप्लाई करते हैं। हम स्पेशली ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं या बाकी कंट्री के भी कहीं भी अप्लाई कर रहे हैं, तो सबसे बढ़िया रीज़न बंदे के ध्यान में आता है यार कौन सा रीज़न ऐसा होगा जो सबसे बेस्ट है कि जिस पे वीज़ा लगने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, अब जिसको पर्पज़ ऑफ विजिट भी होता है। कोई सोचता है जी किसी का बर्थडे आ रहा है, ये स्ट्रॉन्ग रीज़न है। कोई सोचता है कि किसी की एनिवर्सरी आ रही है, ये स्ट्रॉन्ग रीज़न है। कोई सोचता है कि किसी ने नया घर लिया है, ये स्ट्रॉन्ग रीज़न है। मतलब बहुत से रीज़न बंदा खुद सोचता है कि ये रीज़न हो सकता है स्ट्रॉन्ग, ये रीज़न स्ट्रॉन्ग हो सकता है। तो एक्चुअल में स्ट्रॉन्ग रीज़न होते कौन से हैं, तो यही हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। वीज़ा रिलेटेड भी और लाइफ इन ऑस्ट्रेलिया को लेकर भी बहुत सी वीडियोस चैनल पे आ चुकी है, अलग अलग प्रोफेशन को लेकर इंटरव्यू भी आ चुकी है। तो आपने अगर नहीं देखा अभी तक वो वीडियो तो चैनल को ब्राउज करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट पर्पज़ ऑफ विजिट क्या होता है, यहाँ पे देखो मैं आपको थोड़ा हिंट दे देता हूँ। सबसे बेस्ट पर्पज़ ऑफ विजिट होता है जो चीज़ नॉर्मली दोबारा होने के चांसेस नहीं है। मतलब कि once in a life time जैसे कोई चीज़ें होती है ना कि वो दोबारा या बहुत ऑफ्टन ये चीज़ें नहीं होती। अब इसमें बता देता हूँ, इसमें बर्थडे नहीं आएगा, बर्थडे हर साल आता है तो ये उस कैटेगरी में नहीं आएगा। नॉर्मल रीज़न भी काम करते हैं, आप मिलने जा रहे हो दैट्स फाइन, वो भी ठीक है, ज़रूरी नहीं कि आपको रीज़न बनाना ही है। सबसे बेस्ट इसमें होता है जो मैंने देखा है दैट इज़ कि जब कोई आपका भाई बहन है जो बाहर की कंट्री में रह रहा है और उसकी मैरिज वहाँ पे हो रही है, ये मैंने देखा है सबसे बेस्ट है। स्पेशली जो क्लोज क्लोज रिलेटिव होते हैं, जैसे पेरेंट्स है, भाई बहन ने फाइल लगानी है, तो ये सबसे टॉप का रीज़न होता है कि वहाँ पे उसकी शादी है, क्योंकि ये चीज़ें आपको पता है कि बार बार लाइफ में नहीं होती। सो इसलिए इस पर्पज़ के ऊपर वीज़ा रेशो जो है अच्छी रहती है। लेकिन प्रोफाइल देखिए, मैं हमेशा कहूँगा एक फ्री बंदा, कुछ नहीं कर रहा बंदा, वो सोचेगा कि ये पर्पज़ ऑफ विजिट है तो इस पर मेरा वीज़ा आएगा, तो ये भी आपकी गलत फहमी मैं कहूँगा, आपका प्रोफाइल भी मैटर करेगा। लेकिन ये रीज़न स्ट्रॉन्ग है जाने का, आने के रीज़न तो आपको शो करने पड़ेंगे। फिर होता है जब किसी ने घर लिया होता है, आपका फैमिली मेम्बर गया है, उसने घर है तो उसकी हाउस वार्मिंग पार्टी वगैरह रखी है, तो ये रीज़न भी काफ़ी वीज़ा वगैरह दिला देता है, स्पेशली क्लोज वन को। अब अगर किसी ने घर लिया हुआ है और कोई बहुत दूर का दोस्त रिश्तेदार इस रीज़न को बहुत स्ट्रॉन्ग समझ रहा है, तो ज़्यादातर क्लोज फैमिली मेम्बर के लिए ये रीज़न स्ट्रॉन्ग होता है। नहीं तो अगर आपका प्रोफाइल अच्छा है, देखिए जब प्रोफाइल अच्छा है ना तो आपके पास चाहे कोई रीज़न नहीं, सिंपल मिलने का रीज़न भी है ना, तो दोस्तों तो भी वीज़ा आ जाना है। अगर प्रोफाइल अच्छा नहीं तो आप जितने मर्जी रीज़न ढूंढ लो, चाहे आप एमपी के लेटर लगवा लो, तो भी एम्बेसी ने रिफ्यूज़ल दे देनी है, क्योंकि आपका जाने का रीज़न हो गया, मान लिया स्ट्रॉन्ग है, चाहे बेसिक है, कुछ भी है, बट वापस आने का रीज़न उससे भी ऊपर होना चाहिए। That is your family ties and your financial tie up with your home country. आप जिस भी कंट्री में हो, आपकी अर्निंग, आपकी इनकम ऑन रिकॉर्ड, आपके वापस आने के रीज़न वो कैलकुलेट करता है वीज़ा ऑफिसर जब भी उसने वीज़ा ग्रांट करना होता है। तो लेकिन आप अपने एंड से पर्पज़ ऑफ विजिट जाने के रीज़न को एटलीस्ट स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ताकि एम्बेसी को थोड़ा सा कई बार प्रोफाइल को थोड़ा बहुत वो अगर वीक भी हो तो अगर रीज़न स्ट्रॉन्ग लगे तो शायद वो वीज़ा दे दे। बट सिर्फ लिखने से नहीं है। कई पता क्या करते हैं, कई बनते हैं वैसी से भी स्मार्ट कि चलो लिख देते हैं जी हाँ जी रिसेप्शन है, शादी है जी, हम जा रहे हैं। बट देखिए कोई ना कोई डॉक्यूमेंट लगाओ, सबसे मैं पहले बताऊंगा, कोई ना कोई डॉक्यूमेंट लगाओ जिस पे कोई बुकिंग वगैरह हो, आ, कोई रिसेप्शन पार्टी उसकी बुकिंग वगैरह हो, तो मतलब सामने से कोई ना कोई प्रूफ लगाओगे तो और अच्छा होता है। एक और पर्पज़ ऑफ विजिट मैं मेंशन करना भूल गया। नॉर्मली क्या होता है कि यहाँ पे जैसे आ, कहीं भी बाहर की कंट्री में आ, कई बार क्या होता है कि आपके बच्चे वगैरह रहते हैं और वहाँ पे आप आप जैसे ग्रैंड पेरेंट बनने वाले हैं, तो वहाँ बेबी वगैरह है, उसकी ड्यू डेट मिली हुई है, तो उस पर क्या होता है कि वो भी एक रीज़न होता है जिस पे वीज़ा किसको मिलता है, ये समझ ले। बहुत से लोग ऐसा करते हैं जी, पूरी हर कोई सोचता है जी इस रीज़न में वीज़ा मिल जाएगा। ज़्यादातर जो यहाँ ऑस्ट्रेलिया में है, हस्बैंड वाइफ यहाँ पे हैं, तो उसमें या हस्बैंड की मदर को वीज़ा मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जहाँ जो स्पाउस है दूसरा एप्लीकेंट उसकी मदर को मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये रीज़न्स जो होते हैं सास या मदर के लिए मैं कहूँगा तो स्ट्रॉन्ग रीज़न बनते हैं वीज़ा के। बाकी किसी भी एप्लीकेंट के लिए इस रीज़न को आप स्ट्रॉन्ग में नहीं काउंट कर सकते। सो ये पर्पज़ ऑफ विजिट की अपडेट थी। सो ऐसी और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बहुत सी वीडियो लाइफ इन ऑस्ट्रेलिया को लेके भी इस चैनल के ऊपर आ चुकी है। मिलते हैं अगली वीडियो में नई अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही।